नमस्कार तो आज बहुत खुश नजर आ रहे हैं आप। देखिए, एक खुशी हमको मिली थी कुछ दिन पहले की सिग्नल जो मिल गया था, ग्रीन सिग्नल की Asian Games में इंडिया will play, ठीक है। लेकिन एक चिंता भी आ गई थी कि इसमें sunilchhetri, संदेश झिंगन, गुरप्रीत संधू, ये कोई जा ही नहीं रहा भाई, ठीक है। ऐसा कल्याण चौबे साहब ने बोला कि भाई उनके नाम ही नहीं गए उधर। लेकिन अभी खुशी फिर से आपके कदमों पे आ चुकी है, आपके दिल तक पहुंच चुके, क्योंकि Asian Games के लिए जो स्क्वाड है मेंस टीम का वो अनाउंस हो गया है और कुछ आश्चर्यजनक फैसले लिए गए, कुछ प्लेयर्स ऐड कर दिए गए हैं। तो हम उसी के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे और एक मैं मेरी एक छोटी सी मतलब प्यारी सी एक लाइनअप भी आपको मैं बताना चाहूंगा। मतलब लाइनअप नहीं, लेकिन ऐसा बोल सकता हूं कि इन प्लेयर्स के साथ स्टार्ट करेंगे तो मजा आ जाएगा। मतलब मुझे, आपका पता नहीं, आपको कमेंट में लिख के बताने वाले क्योंकि, तो बताइएगा जरूर। तो चलिए थोड़ा सा स्क्वाड पर नजर डालते हैं और थोड़ा सा बातें करते हैं स्क्वाड के बारे में, प्लेयर्स के बारे में, मजा आने वाला है बिल्कुल। तो ये हमारा स्क्वाड है और सबसे पहले हम बात करेंगे गोलकीपर की, गुरप्रीत सिंह संधू। अरे भाई साहब, गुरप्रीत सिंह संधू, गुरमीत सिंह, धीरज सिंह, मतलब देखो भाई तीनों टॉप नॉच। हाँ, इसमें आप कुछ नाम बोल सकते हैं कि वो हो सकते थे, लेकिन अभी गुरप्रीत संधू को आपने ऐड कर दिया है तो अब आप किसी और को नहीं जोड़ पाएंगे, because है ना, आपको थोड़े दूसरे प्लेयर भी तो रखना है। तो तीनों प्लेयर्स मतलब मैं समझता हूं कि भाई आपके पास नहले पे दहला है, क्योंकि आप देखिए इंटरनेशनल स्टेज पे जब धीरज सिंह की बात आती है, भाई ये बंदा तो कमाल ही कर चुका है, ठीक है। Gurpreet Singh Sandhu wall of India, Gurmeet भाई, गुरमीत भाई का परफॉर्मेंस बहुत ही टॉप नॉच रहा है isl में, और एक अच्छा फैसला क्योंकि, अ, इंडिया टीम में, सीनियर टीम में भी इनको रखा गया था, यहां पर भी बहुत अच्छा फैसला। तो गोलकीपर्स के मामले में तो भाई ताबड़तोड़ सिलेक्शंस, ठीक है। इसके बाद हम चलेंगे डिफेंडर्स की तरफ। भैया संदेश झिंगन का नाम जो आप चाह रहे थे वो जुड़ गया है। अनवर अली संदेश झिंगन की जोड़ी आपको दिखने वाली है, इससे बढ़ के और क्या चाहेंगे आप। फिर नरेंद्र गहलोत भाई भी आ चुके, लालचुन नुंगा भी आ गए भाई। लालचुन नुंगा जो है भाई ये कमाल का प्लेयर है, इस प्लेयर की काबिलियत को काफी लोग नहीं जानते हैं, लेकिन आप देखिएगा ये कमाल का प्लेयर है, ठीक है। उसके बाद आकाश मिश्रा, भाई साहब ये बंदे को तो आप देख ही रहे, मतलब ये बंदा तो जगह नहीं छोड़ रहा किसी की भी, ठीक है। उसके बाद रोशन सिंह, आशीष राय, भाई मतलब आपके पास आप बोल ये सकते हो कि आप किसको खिलाओ किसको नहीं खिलाओ, ये सोचना पड़ेगा, ठीक है। इतनी पैक डिफेंस लाइन है आपके पास, मतलब क्या बोलूं मैं इस पे, है ना। तो ये मतलब भाई प्लेयर्स टॉप सिलेक्शंस, मतलब हर एक प्लेयर का परफॉर्मेंस बेसिस पे सिलेक्शन है, क्योंकि आप देखो एक एक प्लेयर का परफॉर्मेंस आप देखो, देख लो आप अभी सीजन का, मतलब भाई क्या खेला है इन्होंने, एकदम खतरनाक क्लास खेला है, तो एकदम टॉप सिलेक्शन। उसके बाद मिडफील्डर्स पे चलेंगे हम, जैक्सन सिंह पहला नाम बिल्कुल डिजर्विंग, सुरेश भाई, देखिए सुरेश भाई भी इंजरी के कारण नेशनल टीम में तो नहीं खेल पाए, लेकिन यहां आ चुके हैं भाई साहब, बहुत ही शानदार काम। अपना अपुइया भाई है, अमरजीत है, राहुल कनोली प्रवीण को भी जोड़ा गया है। मैं इसको एक बहुत एक, मतलब शातिर, एक शातिर, एक चालाक मूव कहूंगा, बिकॉज राहुल की किसी ने एक्सपेक्टेशन रही नहीं रखी होगी, लेकिन he is very good player भाई। और थ्रू आउट द सीजन्स, मतलब एक दो पिछले सीजन्स के दौरान जो परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट आया है, और इसने अंडर 23 क्वालिफायर्स में जो परफॉर्मेंस दिखाया था लास्ट टाइम, कमाल किया था। तो राहुल को भी जो जोड़ा गया, मैं इसको बहुत सही समझूंगा। महेश, महेश का तो नाम बिल्कुल हम पहले से बोल रहे थे, महेश तो होना ही चाहिए, बिकॉज महेश तो भाई क्या खेला है अभी। तो ये तो आप मिडफील्डर्स का ही बोलेंगे तो खतरनाक है। अभी देखिए एक विपिन मोहानन का चल रहा था, विपिन मोहानन को होना चाहिए। अभी देखिए अगर उसको नहीं भी लिया तो मैं तो समझूंगा भाई ये टॉप प्लेयर्स हैं। सभी, सभी एक भी ऐसा प्लेयर नहीं है जिसको परफॉर्मेंस बेसिस पे बोल दोगे कि नहीं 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 ये गलत ले लिया। अरे भाई साहब पूरे के पूरे बहुत अच्छा खेले हैं, पूरा सीजन देखो इनका। उसका फॉरवर्ड पे चलेंगे अब भाई अनिकेत जाधव। अनिकेत जाधव का परफॉर्मेंस भाई मैं ऐसा समझूंगा कि बहुत अच्छा खेलते हैं ये, और इनका isl में परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा रहा है। नेशनल टीम में अगर आप बोलेंगे तो इनको जब चांस दिया था नेशनल टीम में उतना टॉप परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाए थे, क्योंकि यार नेशनल टीम में बहुत कम एक है ना टाइम आपके पास होता है। लेकिन इनका सिलेक्शन मैं समझूंगा कि ठीक है, क्योंकि इन्होंने isl में अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया है, ठीक है, उस बेसिस पे मैं कह सकता हूं। तो विंग पर ये एक स्पीड प्रोवाइड करते हैं टीम को, है ना। अगर आप फास्ट अटैक पे जाना चाहते हैं या आपके काउंटर्स के प्लान्स है, तो ये एक प्लेयर है जो आपको स्पीड देगा, है ना, एंडोरेंस इनका बहुत अच्छा है। तो वो सब चीज़ों के हिसाब से ये प्लेयर की को भी अगर लिया गया है तो मैं अच्छा समझूंगा। तो विक्रम प्रताप सिंह, ये प्लेयर तो भाई मतलब जब जब भागता है, जब जब भागता है और खत्म ही नहीं होता, ठीक है। मतलब मैं तो बहुत पसंद करता हूँ विक्रम प्रताप सिंह को। वही मैं पहले भी लेकिन क्या, क्या कहता था कि थोड़ी सी इमेच्योरिटी इनके गेम में दिखती है, लेकिन अभी धीरे धीरे वो मैच्योरिटी ला रहा है, है ना। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के टूर्नामेंट्स, अ, विक्रम प्रताप को मैच्योर करने में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाएंगे। और पिछला आपने अंडर 23 क्वालिफायर्स देखा था, उसमें विक्रम प्रताप को आपने देखा था ना कि एक, अ, जो विंग्स पर इनका एक अलग ही चलता है, मतलब जो एक फायरिंग परफॉर्मेंस आप कह सकते हैं वो है। और अगर आप इस प्लेयर को थोड़ा टाइमिंग के हिसाब से यूज करो ना, कमाल कर सकता है प्लेयर, कमाल कर सकता है। और वो चीज मैंने देखी isl में, आपने भी देखी है, ठीक है। उसका रोहित दानू, ये बंदा भी बहुत, मैं इसको भी एक ऐसा समझता हूं कि ये, आ, एक है ना कि आपके पास एक ऐसा रहना चाहिए कि कभी कोई नहीं चला तो ये चल जाएगा। तो रोहित दानू एक वैसा प्लेयर है कि जब कहाँ कोई नहीं चल रहा शायद ये चल जाए, तो वाला एक प्लेयर मैं इसको समझता हूँ रोहित दानू, क्योंकि रोहित दानू का आपने देखा हैदराबाद एफसी में, ये प्लेयर भाई स्कोरिंग भी जानता है, ये प्लेयर सपोर्टिंग गेम भी खेल सकता है। तो इसलिए मैं रोहित दानू को मतलब एक यंग टैलेंट, बहुत अच्छा एक प्लेयर समझता हूँ जो फ्यूचर में और बेटर करके देगा। उसके बाद बढ़ते हैं शिव शक्ति। तो शिव शक्ति का तो सभी फैन बन चुके हैं, इनको नेशनल टीम वो जर्सी, ये जर्सी में सब लोग देखना चाहते हैं। तो अभी Asian Games के वहां से देखेंगे तो और अच्छी बात है, मतलब इसके पहले भी हम देख लें शायद, लेकिन Asian Games में देखेंगे तो बहुत अच्छी बात है, बिकॉज इनको सबने isl में जो देखा इतना प्यार हो गया इनसे कि भाई ये बंदा है नेशनल टीम के लिए भी कुछ करेगा।
तो I hope कि Asian Games में वो करामात हमको दिखा दे, कुछ कुछ दिखा दे भाई। उसके बाद रहीम अली ऐड हो चुके हैं। तो रहीम अली देखिए, रहीम अली अंडर 23 में तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था पिछली बार। अब नेशनल टीम में उतना उस लेवल का नहीं दिख पाता है, लेकिन अंडर 23 जब भी एज ग्रुप कैटेगरी में जाते हैं तो भाई बहुत अच्छा खेलते हैं, ठीक है। तो I hope कि वो इसमें भी अच्छा खेलें और एक सपोर्टिंग स्ट्राइकर तो वो खेलते ही अच्छा, बाकी मेन स्ट्राइकर में वो उस टाइप का नहीं जमते। तो I hope कि ना रहीम अली को जिस टाइप से क्रिटिसाइज किया गया था नेशनल टीम में, मैं समझता हूँ कि एक Asian Games वो प्लेटफॉर्म है जहां पे अपने आप को प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद captain, leader, legend, without him we can not see indianfootballteam अभी की स्थिति में, और वो है sunilchhetri, हमारे कैप्टन साहब आ चुके हैं, ठीक है। तो sunilchhetri के बारे में मैं क्या कहूं, मैं क्या ही कहूं, sunilchhetri है तो बस, मैं तो आ, मतलब sunilchhetri रहता है तो भैया मैं तो बिल्कुल बिंदास रहता हूं। sunilchhetri ऐड हो चुके हैं तो भाई ये स्क्वाड तो मैं मैं बहुत खुश हूं, मैं बहुत ही खुश हूं। तो आप बताइए, मतलब आप इस स्क्वाड के हिसाब से क्या कहना चाहेंगे, आपको क्या लगता है, मतलब आपके दिल में भी काफी चीजें होगी कि आपका कोई फेवरेट प्लेयर होगा वो मिस हो गया होगा या ऐसा भी कुछ। मुझे तो स्क्वाड काफी पसंद आया, मतलब मैं क्या कहूँ, मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि भाई इसमें कुछ भी ऐसा नहीं बोलूंगा कि किसी का परफॉर्मेंस बहुत बेकार था आपने ऐड कर लिया, कुछ पॉलिटिक्स हो गया या ज़्यादा फेवरेट वाला काम चल गया कि मेरा फेवरेट प्लेयर इसको ऐड, ऐसा मुझे नहीं लगता। एज क्राइटेरिया के हिसाब से 99, 1 जनवरी 99 के हिसाब से सही प्लेयर चूज किए, उसके बाद जो सीनियर प्लेयर लेना चाहिए था सही प्लेयर चूज किए। मुझे नहीं लगता कि कुछ भी गलत सिलेक्शन हुआ है, मतलब मुझे तो बिल्कुल सही लगता है। हाँ, आपके कुछ फेवरेट प्लेयर हो सकते हैं जिनको ऐड नहीं किया होगा, मे बी वो 99 डेट ऑफ बर्थ के आगे 98 के होंगे, 97 के हो सकते हैं, इसलिए नहीं हुए होंगे, ऐसा मैं समझता हूँ। बाकी अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं उस प्लेयर को ले लेना चाहिए था, वो आप कमेंट में लिख के जरूर बता सकते हैं। तो अभी अगर हम मेरी प्लेइंग की बात करें अब, क्योंकि मैंने पहले भी एक प्लेइंग बताई थी लेकिन उस टाइम जो प्रोबेबल प्लेयर्स थे वो कुछ और आ रहे थे। अभी की स्थिति में अगर आपको मैं बताऊं मेरी एक लाइनअप, तो संधू के साथ मैं पीछे जाना चाहूंगा गोलकीपर, उसके बाद संदेश झिंगन, अनवर अली, ये स्टॉपर तो होने ही वाले। उसके बाद अभी आपके पास है ना ऑप्शंस बहुत है जो साइड बैक्स है, लेकिन फिर भी मैं आशीष राय एंड आकाश मिश्रा के साथ जाना चाहूंगा, because ये डियो को मैंने कहाँ देखा था पता है आपको, इसको मैंने देखा था हैदराबाद afc में, भाई कमाल किया था इन्होंने, कमाल किया था, कमाल, ठीक है। तो इन दोनों के साथ मैं पर्सनली जाना चाहूंगा। वैसे अगर आप बोलेंगे तो और भी जैसे नरेंद्र गहलोत भी राइट बैक पे बहुत अच्छे हैं, रोशन सिंह भी बहुत अच्छा खेल सकते हैं, रोशन सिंह तो दोनों जगह खेल लेते हैं, लेफ्ट राइट दोनों खेल लेते हैं, तो है ऑप्शन आपके पास दोनों। लेकिन मैं समझता हूँ कि आशीष राय को एक प्रूव करने का एक वो देना चाहिए, because उनको नेशनल टीम से अभी तो उनका क्या था तो वो खेले नहीं नेशनल टीम में, लेकिन अभी मैं समझता हूँ कि यहाँ पे उनके साथ जाना चाहिए, because वो आकाश मिश्रा के साथ भी उनका एक अच्छा लिंक होता है, और मोहन बागान में भी हमने देखा काफी अटैकिंग भी वो काफी हेल्प करते हैं, डिफेंसिव भी काफी हेल्प करते हैं, तो आपके पास है। बाकी रोशन सिंह का भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा, नरेंद्र का भी बहुत अच्छा रहा, तो मैं उनको ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि उनको नीचे रख रहा हूँ, लेकिन मेरी प्लेइंग में मैं जो है आकाश और आशीष के साथ जाना चाहूंगा। उसके बाद आगे हम चलते हैं तो आगे भाई आपके पास प्लेयर्स तो बहुत है, बहुत प्लेयर्स है, लेकिन फिर भी मैं जैक्सन, सुरेश और अपुइया, ये मेरे हैं यार, ठीक है, मतलब ये ट्रायो, ये ट्रायो मुझे बहुत पसंद है, तो मैं इनके साथ जाना चाहूँगा मिड में। और उसके बाद हम चलेंगे आगे फ्रंट पे। तो फ्रंट देखिए फोर थ्री थ्री फॉर्मेशन के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो फ्रंट पे जब आप जाते हैं तो भाई सिंपल सी बात है, एक साइड पे महेश सिंह ही आएंगे, महेश सिंह ही आएंगे लेफ्ट पे, ठीक है। अब राइट में आप सोच सकते हैं काफी चीजें कि राइट में आपको कौन, मतलब राइट में आप किसको खिलाना चाहते हैं, because right में आपके पास है ऑप्शंस, काफी प्लेयर्स है आपके पास इतने सारे कि अभी आप किसको बिठाओगे किसको खिलाओगे वाली बात है। और राइट में मैं विक्रम प्रताप के साथ जाना चाहूंगा क्योंकि मैं समझता हूं कि स्टार्टिंग से है ना वो एक स्पीड उनकी काम में आ सकती टीम के अटैक्स बनाने के लिए, थोड़ा सा प्रेशराइज करने के लिए अपोनेंट को, ऐसा मुझे लगता है। बाकी अगर फॉर्मेशन चेंज रही तो मे भी कुछ और सोचा जा सकता है। फोर थ्री थ्री पे अगर आते तो मैं समझता हूँ Vikram Pratap can be a better option. बाकी आपके पास और भी अनिकेत जाधव है, राहुल को भी आप खिला सकते हैं, मतलब ऑप्शंस आपके पास बहुत सारे हैं, बट स्टिल मैं समझता हूँ विक्रम प्रताप के साथ स्टार्ट करना चाहिए। और अगर उनका परफॉर्मेंस सेट नहीं होता तो मे बी आप सोच सकते हैं, लेकिन अभी स्थिति के हिसाब से जैसे कि उनका परफॉर्मेंस रहता है, वैसे तो isl में उनको अक्सर सब्स्टिट्यूट में लेके आते हैं, ठीक है, तो उस वे पे देखेंगे कि हाँ अगर भाई वहां तो उतना नहीं खेले, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर स्टार्ट से उनको डाला जाए, क्योंकि अंडर ट्वेंटी थ्री है ना, तो यहाँ पे वो उनकी स्पीड और स्टार्टिंग, क्योंकि अंडर ट्वेंटी थ्री क्वालिफायर्स में जब हमने देखा था भाई उनकी स्पीड का बहुत अच्छा फायदा उठाते हैं ना अटैक्स क्रिएट करने में, और फ्रेश लेग्स स्टार्ट होता है तो वो बहुत अच्छा, उनको ऐसे सब्स्टिट्यूट भी बहुत अच्छा स्टार्ट किया जा सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि स्टार्ट ही हम उनके साथ करें तो वो जो स्पीड है ना, एक साइड से महेश, एक साइड से विक्रम प्रताप सिंह, बहुत अच्छा हो सकता है, और बीच में छेत्री। और आपके पास फिर ऑप्शंस में अगर आप चाहें तो फिर शिव शक्ति भी है भाई, रहीम अली स्ट्राइकर में, तो, तो अगर आप फोर फोर टू पे भी जाते हैं तो आपके पास दो स्ट्राइकर के साथ जाने में भी आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर फोर फोर टू पे आते हैं तो अलग एक सिचुएशन हो सकती है, मैं फोर थ्री थ्री के हिसाब से बता रहा हूँ। बाकी देखते फोर फोर टू के हिसाब से भी जा सकते हैं, फोर फोर वन वन पे भी जा सकते हैं। अभी गोस्ट में काफी चीजें ट्राई करते हैं, फोर टू थ्री वन पे भी जा सकते हैं, है ना, होने कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ मिड में अगर हम तीन के साथ जाएंगे तो वो हमारा है ना बैलेंसिंग अच्छा रहेगा, मतलब जो है मिड से डायरेक्टली सेंट्रल चैनल से अटैक्स क्रिएट नहीं हो पाएंगे, ऐसा मैं समझता हूँ। इसलिए तीन मिनट के साथ तो जाएंगे ही जाएंगे, ऐसा मुझे समझ में आता है। बाकी आपको क्या लगता है आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा, और कितना खुश है आप इस स्क्वाड से वो भी आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। अभी Asian Games के लिए मतलब हमारी टीम तो काफी स्ट्रांग लग रही है, अब लग रही है, ठीक है। तो जो भी आप कहना चाहें कमेंट में लिख दीजिएगा। इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।